अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, Zaki Goat Farm में आपका स्वागत है। दोस्तों एक बार फिर मैं आपके सामने न्यू वीडियो लेकर हाजिर हूं। दोस्तों अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, मेरे चैनल पे आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही में बेल आइकन का बटन भी दबा लीजिए ताकि मैं जब भी कोई न्यू वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। दोस्तों बकरी से या बकरे से रिलेटिव आज मैं आपको बहुत ही अहम जानकारी देने जा रहा हूं इस वीडियो में। बकरी या बकरा हमारे यहाँ जो घर पे रहता है या स्टॉल फीड पे रहे या चराई पे रहे, कभी-कभी ऐसा होता है कि बकरी और बकरे का पेट शाम में खाना खाने के बाद सुबह में फूल जाता है। जब आप देखेंगे तो पेट, उसके पेट पे हाथ रखेंगे तो पेट में गैस बनी रहेगी और जब आप दबाएंगे तो पेट अंदर बाहर अंदर बाहर होता रहता है। ये परेशानी लगातार रहती है। कुछ भी आप खिलाएंगे, दाना भी खिलाएंगे तभी उसके गैस बन जाएगी और ये गैस अगर बनी रहेगी तो दोपहर तक, रात का खाना खाए हुए बकरी दोपहर तक ऐसे ही रहेगी। जब तक कि उसकी गैस कम नहीं होगी तब तक आपकी बकरी नहीं खाएगी। इसका आपने इलाज भी किया होगा, लेकिन जो मैं आपको आज एक बहुत ही अच्छा और बहुत सस्ता, सस्ते से सस्ता आपको इलाज बता रहा हूँ कि आपको इसके लिए क्या करना है। दोस्तों आपको इसके लिए करना है कि लहसुन की चार से पाँच कली, अगर बड़ी बकरी है तो लहसुन की चार से पाँच कली और पाँच जो है काली मिर्च, जो काली मिर्च होती है पाँच आपको सुबह में इस बकरी को पिला देना है। कम से कम आप दस से बारह दिन तक पिला दीजिए लगातार, तो इससे आपकी बकरी को बहुत आराम होगा और बकरी आपकी एकदम से ठीक हो जाएगी। अगर आपकी बकरी प्रेग्नेंट है, ज़्यादातर लोग ये भी पूछते हैं कि लहसुन प्रेग्नेंट बकरी को खिलाना चाहिए कि नहीं। लहसुन प्रेग्नेंट बकरी को खिलाना चाहिए दोस्तों, मगर आप लहसुन को जब खिलाएं तो रात में उसे भिगा भिगो दें पानी में और सुबह में उस उसे लहसुन को आप ग्राइंड कर लें, लहसुन और काली मिर्च को ग्राइंड करके पाँच ही आपको काली मिर्च भी लेनी है, चार से पाँच जवा जो होता है वही अब उतना ही आपको लहसुन लेना है। इससे आपको बहुत अच्छा फ़ायदा होगा दोस्तों। मैं जितनी चीज़ें दोस्तों आपको ये बताता हूँ, ये मेरा अपना आज़माया हुआ होता है। ये नहीं कि मुझे किसी ने बता दिया हो कि ये इस पे ये वीडियो बना के अपने व्यूअर्स को दिखा दीजिए तो इसका फ़ायदा होगा। ये चीज़ें पहले ज़माने से होती आई हैं दोस्तों। अगर आप भी आज़माएंगे इसका रिज़ल्ट बहुत ही अच्छा होगा दोस्तों। दोस्तों अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, क्योंकि आपकी इस छोटी सी कोशिश से दोस्तों हमारा हौसला बढ़ता है और नए नए टॉपिक या बकरियों की जो समस्या है इसके समस्या पे वीडियो बनाने का हौसला मिलता है। अल्लाह हाफिज़ दोस्तों।